हेलो फ्रेंड्स, राजस्थान के किसान आंदोलन हमने देखे थे। आज किसान आंदोलन से संबंधित टॉप 25 प्रश्न आज हम देखने वाले हैं। अगर आपको ये 25 प्रश्न नहीं आते, 25 में से 20 प्लस प्रश्न नहीं आ रहे हैं, तो आपको किसान आंदोलन वापस देखने हैं, वापस उनको अच्छे से करके चलना है। 25 वो प्रश्न हैं जो बार बार रिपीटेड हैं, बार बार पूछे गए हैं। कुछ प्रश्न ऐसे भी होंगे जिसमें आप कंफ्यूज हो सकते हो। अच्छे से उत्तर देना है, सोच समझ के उनका उत्तर देना है। ये वही प्रश्न है जो बार बार रिपीटेड हैं, आपके राजस्थान के सभी प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। तो इनको अच्छे से आपको करके चलना है, अपना दी बेस्ट देना है। किसान आंदोलन जो टॉपिक मैंने करवा दिया पहले वो अच्छे से कर लो, उसके बाद में इन प्रश्नों को आप अच्छे से कर लो ताकि सारा सब कुछ आपके अच्छे से याद हो जाए, दी बेस्ट आपका हो जाए, अच्छे से आप कर लो। तो चलिए दोस्तों टॉप 25 प्रश्न हम देख लेते हैं। पहला प्रश्न है कि राजस्थान का प्रथम किसान आंदोलन कौन सा है? आराम से सोच समझ के तसल्ली से उत्तर देना है। प्रश्न पूछा गया है कि राजस्थान का प्रथम किसान आंदोलन कौन सा है? मेवाड़ का जाट किसान आंदोलन है। बिजोलिया उत्तर नहीं करना है। मेवाड़ का जाट किसान आंदोलन, ऑप्शन फोर्थ इसका सही होगा। कब हुआ था? 22 जून 1880 में हुआ था। 22 जून 1880, मातृकुंडिया रश्मि परगना, आपको ध्यान रखना है। राजस्थान का सर्वप्रथम व्यापक एवं संगठित किसान आंदोलन कौन सा है? अब की बार आपसे क्या पूछा गया है? राजस्थान का व्यापक संगठित किसान आंदोलन पूछा है। अब आपको बिजोलिया किसान आंदोलन उत्तर करना है। ऑप्शन फर्स्ट सही होगा, बिजोलिया किसान आंदोलन। अच्छा, सर्वाधिक लंबे समय तक चलने वाला किसान आंदोलन भी बिजोलिया किसान आंदोलन ही है, आपको ध्यान रखना है। अठारह सौ सत्तानवे से उन्नीस सौ इकतालीस तक ये चला था, लगभग चौवालीस साल ये चला था। बिजोलिया किसान आंदोलन में किस जाति के किसान सर्वाधिक थे? जब मैंने आपको किसान आंदोलन करवाए थे तब मैंने आपको बताया था धाकड़ जाति के किसान सर्वाधिक थे, आपको ध्यान रखना है। धाकड़ जाति के किसान सर्वाधिक थे, ऑप्शन दस सही हो जाएगा। मतलब यहाँ पे पंद्रह हजार में से दस हजार किसान थे, उन दस हजार किसान में से साठ प्रतिशत अर्थात छह हजार धाकड़ जाति के किसान थे। बिजोलिया के किस जागीरदार ने पाँच रुपये चौरी कर लगाया था? पाँच रुपये चौरी कर जो बेटी की शादी पर, बेटी के ब्याह पर लिया जाएगा, किसने लगाया था? राव कृष्ण सिंह ने चौरी कर लगा दिया था। किसानों ने क्या किया? अपनी बेटियों की शादी करना ही बंद कर दिया था। अंत में कृष्ण सिंह को यह कर वापस भी लेना पड़ गया था। तो इसमें ऑप्शन हो जाएगा ब, राव कृष्ण सिंह 1903 में बेटी की शादी पर पाँच रुपये टैक्स लगाया था।
किस जागीरदार ने बिजोलिया में तलवार बंधाई कर शुरू किया था? उत्तराधिकार शुल्क, तलवार बंधाई का मतलब उत्तर, उत्तराधिकार शुल्क जिसने शुरू किया था, कौन था? राव पृथ्वी सिंह था। राव पृथ्वी सिंह आपको ध्यान रखना है। ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा राव पृथ्वी सिंह। सवा रुपये प्रति परिवार इसने किया था, सवा रुपये प्रति परिवार देना पड़ेगा। ये जो पृथ्वी सिंह था ये कामा भरतपुर का निवासी था, इसलिए इनको किसान से कोई विशेष लगाव नहीं था, आपको ध्यान रखना है। बिजोलिया किसान आंदोलन का जनक किसे कहा जाता है? ये प्रश्न मैंने YouTube पे भी पूछा था। बिजोलिया किसान आंदोलन का जनक किसे कहा जाता है? 90% से भी ज़्यादा स्टूडेंट इसका उत्तर गलत देते हैं। बिजोलिया किसान आंदोलन का जनक जब पूछे तब विजय सिंह पथिक मत कर देना। जनक साधु सीताराम दास को कहा जाता है। बिजोलिया किसान आंदोलन का जनक साधु सीताराम दास को कहा जाता है। विजय सिंह पथिक का मूल नाम क्या था? विजय सिंह पथिक का उनका मूल नाम आपको बताना है, वास्तविक नाम क्या था? भूप सिंह गुर्जर उनका वास्तविक नाम था। उत्तर प्रदेश के बुलंदशहर के गुठावली नामक स्थान से इनका संबंध है। विजय सिंह पथिक, भूप सिंह गुर्जर आपको ध्यान रखना है। चित्तौड़ में विद्या प्रचारिणी सभा की स्थापना किसने की थी? चित्तौड़ में विद्या प्रचारिणी सभा की स्थापना किसने की थी? हरि भाई किंकर ने की थी। चित्तौड़ में विद्या प्रचारिणी सभा की स्थापना हरि भाई किंकर ने की थी। ढंग से रट लो, दो चार बार बोलो, साथ साथ याद करके चलो। तो चित्तौड़ में विद्या प्रचारिणी सभा की स्थापना पूछे तो हरि भाई किंकर उत्तर करना है। मित्र मंडल संगठन की स्थापना किसने की थी? मित्र मंडल संगठन साधु सीताराम दास, जिन्हें बिजोलिया किसान आंदोलन का जनक कहा जाता है। साधु सीताराम दास, दोनों चीजें ध्यान रखनी है। मित्र मंडल संगठन साधु सीताराम दास, बिजोलिया किसान आंदोलन का जनक साधु सीताराम दास, दोनों प्रश्न आपको ध्यान रखने हैं, एग्जाम में बनने वाले प्रश्न हैं। पंछीड़ा गीत किसके द्वारा गाया गया? पंछीड़ा गीत किसका है? माणिक्यलाल वर्मा का है। माणिक्यलाल वर्मा का पंछीड़ा गीत आपको ध्यान रखना है। ये एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है और आपको ध्यान रखना है, जो पूछे गए प्रश्न है वो काफी रिपीट होते हैं, ध्यान रखना है। मान मान मेवाड़ा राणा प्रजा पुकारे रे, रूस जार को पतो न लाग्यो सुन राणा फतमाल रे, किसकी रचना है आपको बताना है। प्रज्ञाचक्षु भंवरलाल स्वर्णकार की रचना है। ऑप्शन हो जाएगा सह भंवरलाल स्वर्णकार। मान मान मेवाड़ा राणा प्रजा पुकारे रे, रूस जार को पतो ना लाग्यो सुन राणा फतमाल रे, आपको ध्यान रखना है। नवीन राजस्थान एवं तरुण राजस्थान समाचार पत्र का संबंध किससे है? नवीन राजस्थान की बात कर लो, तरुण राजस्थान। नवीन राजस्थान का नाम बदलकर ही विजय सिंह पथिक आगे तरुण राजस्थान उसका नाम कर देते हैं। तो नवीन राजस्थान और तरुण राजस्थान समाचार पत्रों का संबंध विजय सिंह पथिक से है, आपको ध्यान रखना है।
What are the Indian states किसकी पुस्तक है? What are the Indian states किसकी पुस्तक आपको बताना है। मैंने जब किसान आंदोलन आपको करवाए थे उसमें बताया था what are the Indian states किसकी पुस्तक है? विजय सिंह पथिक की है, भूप सिंह गुर्जर की है, आपको ध्यान रखना है। What are the Indian states. हमारे देश को सबसे पहले झंडा गीत देने का श्रेय किसे दिया जाता है? हमारे देश को सबसे पहले झंडा गीत देने का श्रेय किसे दिया जाता है? विजय सिंह पथिक को दिया जाता है। विजय सिंह पथिक। नवीन राजस्थान, तरुण Rajasthan, what are the Indian states झंडा गीत आपको ध्यान रखना है। किसके हैं? विजय सिंह पथिक के ही हैं। बोल्शेविक समझौते का संबंध किस किसान आंदोलन से है? बोल्शेविक समझौता बेंगू किसान आंदोलन से है। बेंगू किसान आंदोलन हमने देखा था, रामनारायण चौधरी अनूप सिंह के मध्य समझौता हुआ था, आपको ध्यान रखना है। राजस्थान सेवा संघ की हम बात करें, रामनारायण चौधरी की हम बात करें, इसे बोल्शेविक समझौता हम कहते हैं, आपको ध्यान रखना है। बेंगू किसान आंदोलन जो चित्तौड़ में हुआ था उससे संबंधित है, ऑप्शन बी सही होगा। रूपाजी व कृपाजी का संबंध किस किसान आंदोलन से है आपको बताना है। तो बेंगू किसान आंदोलन से है, बेंगू चित्तौड़गढ़ वाला ऑप्शन बी। तेरह जुलाई 1923 को ट्रेन द्वारा किसानों पर लाठीचार्ज कर गोलियां चलाई गई। रूपाजी व कृपाजी किसान यहां पर शहीद हो जाते हैं, आपको ध्यान रखना है। तो बेंगू किसान आंदोलन से रूपाजी व कृपाजी का संबंध आपको ध्यान रखना है। डाबी हत्याकांड कब हुआ था? डाबी हत्याकांड कौन सा किसान आंदोलन है? बूंदी किसान आंदोलन है। ध्यान कैसे रख रहे हैं हमें? डब्बे में बूंदी है, डब्बे में बूंदी है, तो डाबी किसान आंदोलन का संबंध किससे है? बूंदी किसान, बूंदी किसान आंदोलन, डाबी किसान आंदोलन, इस तरह से आपको ध्यान रखना है। पूछा गया है कि डाबी हत्याकांड कब हुआ था? दो अप्रैल 1923 को हुआ था। ऐसे ध्यान रखना, डब्बे में दो बूंदी हैं, दो बूंदी के लड्डू हैं। कितने हैं? दो बूंदी के लड्डू हैं। तो कब हुआ था? दो अप्रैल 1923 को डाबी हत्याकांड हुआ था, आपको ध्यान रखना है। पुलिस सुप्रिंटेंडेंट इकराम हुसैन के आदेश पर गोलियां चलाई गई। नानक जी भील एवं देवीलाल गुर्जर यहाँ पे शहीद होते हैं। नानक जी भील को शहीद होने पर माणिक्यलाल वर्मा ने अर्जी गीत लिखा था। जब नानक जी भील शहीद होते हैं तब माणिक्यलाल वर्मा अर्जी गीत लिखते हैं, आपको ध्यान रखना है। और ये जो नानक जी भील हैं ये विजय सिंह पथिक का झंडा गीत गाते हुए शहीद होते हैं। नानक जी भील विजय सिंह पथिक का झंडा गीत गाते हुए शहीद होते हैं। रियासत अखबार में किस हत्याकांड की तुलना जलियांवाला बाग हत्याकांड से की गई है? आपसे पूछा है रियासत अखबार, तब आपको उत्तर करना है नीमूचना हत्याकांड। कौन सा? नीमूचना, अलवर वाला नीमूचना हत्याकांड, इसका उत्तर आपको करना है।
एक आपसे पूछेगा कि महात्मा गांधी ने यंग इंडिया में किसे जलियांवाला बाग हत्याकांड से भी विभत्स बताया है, तब भी आपको नीमूचना हत्याकांड ही करना है। अगर आपसे पूछे राजस्थान का जलियांवाला बाग हत्याकांड किसे कहा जाता है, तब आपको मानगढ़ हत्याकांड करना है। भीलों का मुखिया कहलाता है, जो भील जाती है इनका जो मुखिया होता है उसे क्या कहते हैं? उसे गमेती कहते हैं, गमेती उसे कहा जाता है। भील महुआ के पौधों से शराब बनाते थे। कौन सी शराब? मावड़ी शराब। किस पौधे से? महुआ के पौधे से शराब बनाते थे। बेंगू किसान आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? बेंगू किसान आंदोलन का नेतृत्व तो राम नारायण चौधरी ने किया था, राम नारायण चौधरी। नीमूचना कांड के समय अलवर का शासक कौन था? महाराजा जयसिंह अलवर का शासक था। नीमूचना हत्याकांड के समय महाराजा जयसिंह शासक था, आपको ध्यान रखना है, इंपोर्टेंट प्रश्न है। श्रीमती रमा देवी राजस्थान के किस किसान आंदोलन से संबंध रही? एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है श्रीमती रमा देवी, तो आपको ध्यान रखना है बिजोलिया किसान आंदोलन से ये जुड़ी हुई थी श्रीमती रमा देवी, बिजोलिया किसान आंदोलन। राजस्थान का जलियांवाला बाग हत्याकांड कहलाता है, मानगढ़ हत्याकांड कहलाता है, जो 1913 में होता है, आपको ध्यान रखना है। मानगढ़ की पहाड़ी पर होता है, 17 नवंबर 1913 मार्गशीर्ष पूर्णिमा को होता है। कर्नल शटन ने बटन दबाया था, अर्थात कर्नल शटन के आदेश पर अंधाधुंध गोलियां चलाई जाती हैं, आपको ध्यान रखना है। संप सभा की स्थापना किसने की थी? संप सभा सिरोही गोविंदगिरी अठारह तो अठारह में गोविंदगिरी ने संप सभा की स्थापना सिरोही में की थी। एग्जाम में पूछे जाने वाला प्रश्न है, पूछा जा सकता है। संप सभा की स्थापना अठारह गोविंदगिरी सिरोही, आपको ध्यान रखना है। काफी इंपोर्टेंट प्रश्न है, एग्जाम में बनने वाला प्रश्न है। आदिवासियों का मसीहा किसे कहा जाता है? आदिवासियों का मसीहा कहते हैं जिसे बाबूजी हम कहते हैं, किसे कहते हैं? तो मोतीलाल तेजावत हो जाएंगे, आपको ध्यान रखना है। ऑप्शन फर्स्ट मोतीलाल तेजावत आदिवासियों के मसीहा कहलाते हैं, बाबूजी कहलाते हैं। इन्होंने मेवाड़ की पुकार 21 सूत्री मांगों का समावेश करते हुए एक पुस्तक लिखी थी जिसे मेवाड़ की पुकार नाम से जाना जाता है। तो मोतीलाल तेजावत आपको ध्यान रखना है, इंपोर्टेंट ये भी प्रश्न आपके बन जाता है। ये टॉप 25 प्रश्न हो गए, अच्छे से इनको देखो, कुछ दिक्कत हो रही है वापस देख लो ताकि आपके अच्छे से ये सारे प्रश्न याद हो जाएं। किसान आंदोलन के ये वो प्रश्न है जो मोस्ट रिपीटेड भी हैं। काफ़ी प्रश्न मैंने वही लिए हैं जो एग्जाम में पूछे जाते हैं जिसमें आप कंफ्यूज हो जाते हो, गलत उत्तर दे देते हो। तो आपको इनको अच्छे से वापस करना है ताकि एग्जाम में आप इन प्रश्नों को गलत ना कर पाओ। ये जो प्रश्न मैंने करवाए इसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल Denil Classes पे मिलेगी। काफ़ी पीडीएफ आपको Denil Classes के टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएंगी, अच्छे से आप देखें, काफ़ी पीडीएफ आपको वहाँ मिलेंगी जहाँ से आपके राजस्थान जीके के क्वेश्चंस काफ़ी मिलेंगे। राजस्थान जीके आपका दी बेस्ट अच्छा हो जाएगा। धन्यवाद।